आपका ATM कार्ड अभी तक आपने पिन अक्टिवेट नहीं किया तो इस पिन को आप घर पर ही आउनलाइन कैसे अक्टिवेट करें जी हाँ दोस्तों आज में यह बताने जाएं दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं पहले के शमय के जो ATM कार्ड थे उसमें मगनेटिव इस्ट्रिक वाले सिस्टम चलते थे जोगी पुराना हो गया 2018 लास्ट में इसको बंद कर दिया गया 2018 के बाद से आपको जो भी ATM कार्ड मिल रहोंगी उस ATM कार्ड में आपका SIM सिस्टम भी दिया हुआ है और शेक्यूर कर दिया है और मॉडल कर दिया है टेकनोलोजी की तो आपको ATM या कोई दिया टेम कार्ड मिला हुआ है उसके आप चाहते हैं कि आपका पिन अक्टिवेट हो जाए उसको अक्टिवेट करके उसमें पिन वगेरा सुरुप कर पाए आप तो उसको कैसे आप पिन को एक्टिवेट करेंगे और ATM कार्ड को यूज करेंगे जहां दोस्तों अपने इंटरनेट की क्रोम ब्राउजर पार और में ऑपने बैंक जैसे कि मेरा बैंक है एस्वी आई तो मैं अपने एस्वी आई के एंक पर आऊंगा मैं अपने SBI के बैंक पर आओंगा इसमें हमको डालना है SBI Online SBI Online डालते ही हमको Google पर सर्च मिल जाएगा वोगल को सर्च करने के बाद SBI Online हो गया और यहां पर सर्च मिलने के बाद हम आ जाएंगे State Bank आप इंडिया के साइट में इसको हम OK करेंगे OK करते ही देखिए हमारा State Bank आप इंडिया की Online SBI साइड एक खुल दाएगी खुलने पर हमें लॉग इन करना है अपने अकाउंट को जो कि हमारा नेट बैंकिंग अकाउंट है बैंक में उसको हमें लॉग इन करके उसमें हमें इंटर कर जाना है और यहां पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपने ATM कार्ड को जह है वो पुराना वाला उसको कैसे अक्टिवेट करेंगे यह दोस्तों तो इसको आप अपने नेट बैंकिंग के जरिए से घर बैठेंगे अक्टिवेट कर सकते हैं और उसका पिन जेनरेट आप कर सकते है अच पालेस काई चया है 8 यहां यहां पर में लागी तरफ समय करना है लॉट हिएं धूरी फिल्क कर सबस्क्रिक करते ही परस ग्रिकंग में लॉग इन योनों पर नहीं जाना आने परस्टनल बैंकिन पर लॉग इन पर ना है कंटिनेट लॉग इन यहां पर यूजर नेम आपके अच्छा डाबते हैं और यहां इमेज़ आप देते हैं डाल पर हम लाविन करते हैं अब यहां पर हम आपको दिखाते हैं मैसेज आ रहा है अब यहां पर हम आएंगे इव इसर्विस पर इसर्विस देखते हैं कहां पर है यह देखिए यहां पर है इसर्विस में हमें आना है ATM कार्ड सर्विस ATM कार्ड सर्विस में आना है ATM पिंजन देशन ATM पिंजन देशन यहां पर हम क्लिक करेंगे ATM पिंजन देशन अब यहां पर OTP कि अपने हम जिस रेजिस्टर मोबाइल जिए अपने बैम को जिस मोबाइल नंबर से हमने रेजिस्टर किया है उसी नंबर पर ATM के जरिए अपने इस ATM को अप्टिवेट कर देंगे तो यहां पर हम से लिट किए यह देखिए यह वन टाइम का हमारे उस रेजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक मैसेज आएगा अब यहां पर हम पासवर्ड डाल देते हैं जोटे हमें वो टी की मीटा उसको डाल देते हैं वन टाइम पासवर्ड डालने बाद हम यहां सब्मिट कर दी है हमें कृष्ट करने बाद हमारा पूच रहा है कि यह्या अकांट एक क्नित्स चांट है कनि लिक अ मतिरफे रहा हैं कार्ट नंबर पशचा है हमारा यही है इसी करते क्या करना है सम्मिट करना है और यहां पूछ रहा है इंटर फस्ट टू डिजिटा फिर डिजायर पिन का दो डिजिट कह रहा है अब यहां कुछ भी हम सपोर्ज हमें बना लेती है अब यह मैसेज के जरिये से हमें आगे की वे डिजिट मिल जाती होगी अब यहां पहरा इंटर फो डिजिट आप लुपिन इंटरफर्स टुजिट क्रेटिट वाई यू फालू टुजिट इस इंडियू एसमेश जो हमें एसमेश रिश्वित होगा है तो हम यहां पर डाल दोते हैं और सम्मेट कर दोते हैं करें कि दूस्तों प्रकार हम निई एटियम नंबर है जिए अपडेट स्कशब्वली का मैसेज आ गया होगया और एक्टिवेट गया तो दूस्तों आज की वीडियों बस इतना ही इस प्रकार आपको अपने किसी भी कि ATM को SPI के जैसे मैंने ATM को यहां पर उसका पिन जनरेट किया आप इसी भी ATM का पिन को जनरेट कर सकते हैं और दोस्तों अधिक के लिए आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजी और अपने दोस्तों में साथ सेयर करना ना भूलेगा थैंक्यू